Hello everyone, welcome back again. मेरी अपनी चैनल एक है गीक्स आइडिया, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे अकाउंटेंसी की सीरीज़ भी मैंने स्टार्ट की है और करंट अफेयर की सीरीज़ भी। तो ये सीरीज़ है CHEMISTRY पे। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज पढ़ने हैं हमें गैसेस लॉ। सबसे पहले बॉयल्स लॉ। बॉयल्स लॉ किस में रिलेशन बिटवीन है? Relation between pressure and volume. Pressure और वॉल्यूम के बीच क्या रिलेशन है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। तो बॉयल्स लॉ क्या बोलता है? The volume of a gas is inversely proportional, बस इतना ही याद रखना है, टू इट्स प्रेशर। प्रेशर और वॉल्यूम के बीच कौन सी रिलेशन है? Inverse relation. कौन सी रिलेशन? Inverse relation. इसका मतलब क्या है? इनवर्स रिलेशन का मतलब क्या है? जितना पी बढ़ाएंगे उतना वी कम होगा, जितना पी बढ़ाएंगे उतना वी कम होगा, इसको बोलते हैं इनवर्स रिलेशन। पी जितना बढ़ाएंगे वी उतना कम होगा, मतलब अगर वी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, मतलब क्या है इसका? मैंने आपको समझाया था डिनोमिनेटर जितना बड़ा होगा उतना वैल्यू कम आता है। Four divide by two is equal to, अब मैं डिनोमिनेटर बढ़ाता हूँ, four divided by three is equal to zero point three three, sorry one point three three. इसी तरह फोर डिवाइड बाई फोर, अब क्या आएगा आंसर? वन। डिनोमिनेटर में बढ़ा रहा हूँ, न्यूमरेटर सेम रख रहा हूँ, four divided by five zero point eight. जितना मैं डिनोमिनेटर बढ़ाता हूँ उतना न्यूमरेटर, न्यूमरेटर कांस्टेंट रख के वैल्यू कम आ जाता है। यह है इनवर्स रिलेशन का मतलब मैथमेटिकली। तो the volume of a gas is inversely proportional to its pressure if temperature and amount of gas are held constant. Temperature और जो अमाउंट ऑफ गैस है उसको चेंज नहीं करना है, सेम गैस को सेम टेम्परेचर पे रखना है, फिर प्रेशर चेंज करते रहना है। उसकी वजह से फिर प्रेशर पे, प्रेशर की व-, चेंज करने से क्या असर पड़ेगा वॉल्यूम पे, लेकिन टेम्परेचर और अमाउंट ऑफ गैस को कांस्टेंट रखना है। हम खाली यहाँ पे किसके बीच रिलेशन देख रहे हैं? Volume and pressure. Pressure को चेंज करेंगे वॉल्यूम पे क्या असर पड़ेगा, टेम्परेचर और इसका अलग-अलग असर जो है वो कांस्टेंट रखना है। यहाँ पे भी यही लिखा है, this means that as pressure decreases the volume increases, V means volume, P is equal to pressure. यहाँ पे कुछ फैक्ट्स है जो आपको समझने हैं। रॉबर्ट बॉयल था जिसने सिक्स्थ सेंचुरी में फर्स्ट स्टेट किया कि proportionality between volume and pressure क्या है, इनवर्स है। ये रॉबर्ट बॉयल ने सिक्स्थ सेंचुरी में दी थी। उसने यूज़ किया था जे ट्यूब और उसमें कंट्रोल किया था टेम्परेचर। टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा था और अमाउंट ऑफ गैस को भी कांस्टेंट रखा था। फिर उसने बोला था कि वी और पी के बीच कौन सी रिलेशन है। ये कुछ फैक्ट्स है।
यहाँ पे सोचा कि ज़रूरी होंगे तो यहाँ पे इसलिए रख लिए। अब हमें इस प्रोपोर्शनलिटी को समझना है थोड़ा बहुत, इसका क्या असर पड़ जाता है। अब मैं इसको इक्वल टू बनाऊंगा। ये इक्वल टू कैसे बनाना है ये मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। मिसाल के तौर पर y equal to two x, अब x को वैल्यू दीजिए वन टू थ्री फोर, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y इक्वल टू जब x की वैल्यू वन होगी तो टू, जब x की वैल्यू टू होगी तो y की वैल्यू आ जाएगी फोर, जब x की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो y की वैल्यू हो जाएगी सिक्स, इसी तरह फोर जब वैल्यू हो जाएगा तो y का वैल्यू हो जाएगा एट। अब y की वैल्यू क्या आ गई, टू फोर सिक्स और एट। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ करता हूँ, यहाँ पे जो y equal to two x है मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, y यहाँ पे x क्या है, इसके साथ मल्टीपल है। जब मैं इसको यहाँ पे लेफ्ट साइड ले आऊँगा ये बन जाएगा divide, y divide by x equal to two, y divide by x equal to two. अब मैं इसको यूज़ करता हूँ, y की वैल्यू क्या आ गई पहले टू, जब y की वैल्यू टू आ गई उस टाइम x क्या था वन, तो वैल्यू क्या आ जाएगी two divide by one equal to two. अब मैं y की वैल्यू फोर लूँगा, जब मैंने y की वैल्यू फोर ली उस टाइम x क्या था two, y divide by x मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा टू। अब y की वैल्यू है सिक्स, सिक्स कब आया जब x की वैल्यू थ्री थी, सिक्स डिवाइड बाई थ्री भी टू आ गया। Y की वैल्यू एट है, जब मैंने x की वैल्यू क्या रखी फोर, तो y डिवाइड बाई x क्या आता है फिर भी टू। तो ये टू टू क्या है, ये टू टू ये यहाँ पे ये जो कांस्टेंट है यही कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पे मैं क्या बोल सकता था, y is directly proportional to x। फिर मैंने इस प्रोपोर्शनलिटी को हटा के यहाँ पे एक कांस्टेंट रखा था, वो कांस्टेंट की वैल्यू क्या थी यहाँ पे टू। इसी तरह थ्री अगर मैं रखता वहाँ पे उस टाइम कांस्टेंट क्या आ जाता, y divide by x three three आ जाता। तो इसी तरह यहाँ पे किसी भी प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए, उसको इक्वल टू बनाने के लिए हम एक कांस्टेंट का यूज़ करते हैं, हम एक कांस्टेंट का यूज़ करते हैं। इसी को अप्लाई करके हम कुछ और चीज़ देखते हैं। जब मैंने बोला कि v is inversely proportional to one by P, तो मैं ये भी बोल सकता हूँ v equal to k divided by P। K को कांस्टेंट रखा मैंने, k की वैल्यू कुछ कांस्टेंट होगी ना, ये क्यों हो जाएगा देखो। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, जब मैं P की वैल्यू कुछ P1 दूंगा, P1 मतलब कुछ वैल्यू होगी वन एटमॉस्फेयर, टू एटमॉस्फेयर, three atmosphere, उस टाइम वॉल्यूम कुछ हो जाएगा गैस का। फॉर एग्जांपल मैंने एक एटमॉस्फेयर प्रेशर रखा तो वॉल्यूम हो जाएगा ना, वॉल्यूम का तो कुछ वैल्यू आ जाएगा, कुछ ना कुछ वैल्यू तो आ जाएगा, उसका मैं नाम रखता हूँ वी वन. फिर मैंने प्रेशर को चेंज किया, चेंज मतलब कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है, इसलिए मैंने उसको रखा पी टू, तो उस टाइम वॉल्यूम हो जाएगा वी टू. सिंपल सी बात है।
सिंपल सी बात है। लेकिन यहाँ पे कॉमन क्या चीज़ रहेगी, ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे है के डिवाइड बाई पी, तो मैं वी को क्या लिख सकता हूँ, या पी यहाँ पे डिवाइड है, जब ये इस लेफ्ट साइड जाएगा ये बन जाएगा मल्टीपल इक्वल टू के। तो अब यहाँ पे देखिए, जब मैंने पी वन रखा तो उस टाइम वॉल्यूम क्या बन गया, वी वन. ये आ जाएगा किसके बराबर, इस कांस्टेंट के बराबर, क्योंकि यहाँ पे मैंने देखो पी वी किसके बराबर आ गया, किसी कांस्टेंट के बगैर। जैसे मैंने अभी रखा था y equal to two x, तो मैंने रखा था y divided by x equal to constant, constant यहाँ पे टू है, टू मानो के है, तो यहाँ पे मैंने ऐसे बनाया। तो यहाँ पे जब मैंने कांस्टेंट को अकेले रखा तो पी को इस साइड लिया, ये यहाँ पे डिवाइड था, ये यहाँ पे मल्टीपल बन गया, लेकिन यहाँ पे एक्स मल्टीपल था, ये यहाँ पे आके डिवाइड हो गया। इसी सिर्फ मैंने क्या किया, कांस्टेंट को राइट साइड पे रखा, यहाँ पे भी यही किया मैंने, कांस्टेंट को सिर्फ राइट साइड पे रखा। अब जब मैंने पी टू रखा प्रेशर, तो उस टाइम क्या बन गया वॉल्यूम we to, लेकिन ये भी किसके बराबर आएगा, कांस्टेंट के बगैर, कांस्टेंट तो सेम रहेगा, जैसे मैंने फोर डिवाइड बाई टू किया वो भी टू के बराबर आया, फिर मैंने सिक्स डिवाइड बाई थ्री किया वो भी टू के बराबर आया। यही इक्वेशन यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। पी वन वी वन भी के के बराबर आएगा, पी टू वी टू भी के के बराबर आएगा। जब ये दोनों, इसका भी राइट साइड के है, इसका भी राइट साइड के है, इसका मतलब ये दोनों सेम है, इसका मतलब ये दोनों सेम है। इसका मतलब इक्वेशन से क्या निकलेगा, V one P one equal to V two P two. चाहे हम कोई भी प्रेशर रख ले, उस टाइम कुछ वॉल्यूम होगा, वो फिर जब आप प्रेशर चेंज करोगे, कुछ भी वैल्यू दोगे प्रेशर का, उस टाइम जो वॉल्यूम होगा, उनका जो प्रोडक्ट होगा वो सेम होगा, उनका जो प्रोडक्ट होगा वो सेम होगा। ये मैथमेटिकली कुछ था, आसान था, इतना भी मुश्किल नहीं था, तो इसलिए यहाँ पे बताया, क्योंकि कल को एग्जाम्पल कोई न्यूमेरिकल आ सकते हैं, वहाँ पे वैल्यूज़ दिए जाएंगे तो उस टाइम पे यूज़ कर सकते हैं इसको। तो अब कुछ ग्रा-, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन समझते हैं। जब भी कोई, ये मैं डायरेक्टली पहले ही बताता हूँ, जब भी कोई डायरेक्ट की डायरेक्ट प्रोपोर्शनलिटी आती है तो उनके बीच बन जाती है क्या, अगर मैं ऐसे बोलूँ y directly proportional to x, उनके बीच आ जाती है स्ट्रेट लाइन, उनके बीच आ जाती है स्ट्रेट लाइन। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ कि y is inversely proportional, inversely proportional to मतलब डिवाइड, डिवाइड मतलब जब x बढ़ेगा y छोटा हो जाएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में है, उनके बीच बन जाएगी रिलेशन ऐसे पैराबोलिक, उनके बीच बन जाएगी रिलेशन। देखो यहाँ पे ग्राफ से समझते हैं, y is inversely proportional to 1 by p, y is inversely proportional to, sorry sorry, y is inversely proportional to p, सिर्फ p की बात कर रहा हूँ। P, y is inversely proportional to p मतलब p बढ़ेगा y कम हो जाएगा, p बढ़ेगा y कम हो जाएगा, p कम हो जाएगा y बढ़ेगा, p कम हो जाएगा y बढ़ेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर जितना कम होगा न्यूमरेटर कांस्टेंट रख के वैल्यू उतनी बड़ी आ जाती है, जितना बढ़ेगा उतना कम वैल्यू आ जाएगा y का। अब यहाँ पे देखते हैं, मैं P को बढ़ाता हूँ, P को बढ़ाने का मतलब क्या है, मैं ऊपर जा रहा हूँ, यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू है, ऊपर की तरफ ज़्यादा वैल्यू आ जाएगी, नीचे की तरफ माइनस। तो मैं P जब बढ़ाता हूँ तो क्या हो जाता है, V की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो, जब राइट की साइड की तरफ जाऊँगा तो ये बढ़ेगा, इधर बढ़ेगा, जब लेफ्ट साइड जाऊँगा तो ये कम हो जाएगा। ये देखो P को ऊपर ऊपर जा रहा हूँ मैं, पहले यहाँ पे था, अब यहाँ पे आ गया, यहाँ पे वॉल्यूम ये है, यहाँ पे volume for example we one, ये we to, ये देखो जितना लेफ्ट साइड जा रहा हूँ उतना वॉल्यूम ज़ीरो के नज़दीक पहुँच रहा है। तो P को जितना मैं बढ़ा रहा हूँ उतना V कम होता जा रहा है, ये कॉमन सेंस है। गैस है यहाँ पे, मैं प्रेशर बढ़ाऊंगा, वॉल्यूम क्या हो जाएगा, ये इंटरमॉलिक्यूल, ये इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस जो है, इनके बीच जो स्पेस है ये क्यों हो जाएगा, ये आपस में नज़दीक नज़दीक आएंगे। जब मैं प्रेशर बढ़ाऊंगा जो गैस के मॉलिक्यूल्स है ये एक दूसरे के नज़दीक आ जाएंगे, जब एक दूसरे के नज़दीक आ जाएंगे गैस कम स्पेस लेगा और वॉल्यूम कम हो जाएगा। अगर आप ये प्रेशर हटाओगे ये फिर से फैल जाएगा, ये वॉल्यूम और ज़्यादा लेगा। सिंपल सी बात है, लॉजिकल सी बात है, वही ग्राफ मैं समझा। ये थी इन्वर्सली प्रोपोर्शनलिटी की बात। अगर मैं जैसे यहाँ पे क्या था, V is inversely proportional to P, V किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, P inversely का मतलब है ये बढ़ जाता है तो ये कम हो जाता है, यही तो डायग्राम ये बन जाती है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ भी बता सकते हैं हम, V is directly proportional to, जब मैंने डायरेक्टली बोला तो one by P, one by P. अगर मैं इन्वर्सली बताऊंगा V is inversely proportional to P, तो फिर खाली P की बात करूंगा। लेकिन जब मैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बताऊंगा तो मुझे वन बाई पी बोलना है। That means जितना one B P, one by P बढ़ेगा उतना V बढ़ेगा। वन बाई पी कब बढ़ेगा, वन बाई पी की वैल्यू कब बढ़ेगी, जब P की वैल्यू कम हो जाएगी, जब डिनोमिनेटर की वैल्यू कम हो जाएगी, वही होता है y is directly proportional to x। लेकिन यहाँ पे वन बाई पी है तो मुझे दोनों चीज़ें बोलनी है, y is directly proportional to one by P, लेकिन जब मैं सिर्फ P बोलूँगा तब मुझे बोलना है y is inversely proportional to P, y is inversely proportional to P, दोनों की मीनिंग एक है, P बढ़ेगा V कम हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ V directly proportional to one by P, इसका मतलब क्या है, वन बाई पी अगर बढ़ेगा V भी बढ़ेगा, वन बाई पी जितना बढ़ेगा उतना V भी बढ़ेगा। लेकिन वन बाई पी कब बढ़ेगा, वन बाई पी तब बढ़ेगा जब P की वैल्यू कम हो जाएगी। वही बात यहाँ पे है, P कम हो जाएगा V बढ़ेगा। P की वैल्यू जब कम हो जाएगी, डिनोमिनेटर की वैल्यू जब कम हो जाती है तभी जाके ना वैल्यू बढ़ेगी, वही मतलब है, दोनों का मतलब सेम है। अब यहाँ पे ग्राफ में इन्होंने ऐसे लिखा है V is directly proportional one by P, मैं P को यहाँ ले जाता हूँ तो ये ऐसे बन जाएगा।
P is, ये भी तो सेम है, V जितना बढ़ेगा P तो उतना क्या होगा, अगर V बड़ा होगा, V बड़ा होने का मतलब क्या है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। जब वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है इसका मतलब प्रेशर बाहर कम है, प्रेशर बाहर कम है। जब वॉल्यूम कम होगा, वॉल्यूम कम है तो इसका मतलब क्या है, प्रेशर बाहर बहुत ज़्यादा है। सिंपल सी बात है। वही ग्राफ है यहाँ पे, P यहाँ पे है, वन बाई वी यहाँ से है। जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मैंने बोला तो स्ट्रेट लाइन आएगी। अब आता है दूसरा गैस लॉ, चार्ल्स लॉ। ये किसके बीच रिलेशन है, टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच। लेकिन जब टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच रिलेशन है तो प्रेशर कांस्टेंट रहेगा और अमाउंट ऑफ गैस भी कांस्टेंट रहेगा। अमाउंट और प्रेशर कांस्टेंट रख के टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच क्या रिलेशन आती है, आइए देखते हैं। तो यहाँ पे टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच कौन सी रिलेशन है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी का सिंबल यहाँ पे, यानी कि V directly proportional to T, the volume of gas is directly proportional to the temperature at constant pressure. Pressure क्या रखना है, कांस्टेंट। उसका मतलब क्या है, इसका मतलब V जित T जितना बढ़ेगा V भी उतना ही बढ़ेगा। अगर हम T बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम भी बढ़ाएंगे। क्यों, यहाँ पे गैस के मॉलिक्यूल्स है, जब हमने टेम्परेचर दिया इनको तो जो ये गैस मॉलिक्यूल्स है इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। जब इनको एनर्जी मिले, इनकी काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी मतलब मूव होने की काइनेटिक एनर्जी अगर पता होगा one by two M V square, अगर ये किसी को पता भी नहीं होगा तो काइनेटिक एनर्जी का मतलब यह है जब किसी चीज़ को काइनेटिक एनर्जी मिल जाती है तो उसकी मूवमेंट और बढ़ जाती है। यहाँ पे जब गैसेस को हमने टेम्परेचर दिया, इनकी काइनेटिक एनर्जी, इनकी मूव होने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। जब मूव होने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी, ये एक दूसरे से बहुत दूर हो जाएंगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा। टेम्परेचर देंगे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस बढ़ेगी, जब इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस बढ़ेगी उसी का मतलब होता है वॉल्यूम बढ़ेगा। इसी तरह जब टेम्परेचर कम करेंगे, जैसे मैंने फ्रीजिंग वीजिंग में दिखाया था, फ्रीजिंग कोई लिक्विड क्यों हो जाता है, उन उसके मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के नज़दीक आ जाते हैं। इसी तरह कोई चीज़ गैस में तब्दील हो जाती है, क्यों, क्योंकि उसके इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस जब टेम्परेचर देते हैं बढ़ जाती है। जैसे गैस को हमने डायरेक्टली किया था, सॉलिड को हमने डायरेक्टली कन्वर्ट किया था गैस में, सब्लिमेशन जिसको बोलते हैं, उसमें क्या हुआ था, गैस मॉलिक्यूल, सॉलिड मॉलिक्यूल बहुत दूर दूर चले गए थे और वो गैस बन गया था। यह है लॉजिक बिहाइंड टेम्परेचर देने से क्यों वॉल्यूम बढ़ जाता है, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ जाती है। सारा खेल है इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस में। वही लिखा है यहाँ पे, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वॉल्यूम ऑफ गैस भी इंक्रीज होगा, टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो वॉल्यूम ऑफ गैस भी डिक्रीज होगा। तो आप गाइस अब ग्राफ बताओ, यहाँ से वी और टी होगा, इनके बीच डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो क्या आएगी सिंबल, ग्राफ क्या आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगी, स्ट्रेट लाइन आएगी। प्रेशर लेकिन कांस्टेंट रखना है, प्रेशर लेकिन कांस्टेंट रखना है।
अब यहाँ पे यही कुछ फैक्ट्स मैंने लिखे हैं। जैक्स जैक्स चार्लीज था जिसने रिलेशनशिप दी थी पहले, तो उसने क्या किया था, cylinder with a movable piston, cylinder with a movable piston, ये ऐसे होगा, पिस्टन ऐसे होता है, ये मूवेबल होता है, ऊपर नीचे जा सकता है, ये ऊपर नीचे जा सकता है। जब टेम्परेचर देंगे यहाँ से ये देंगे हीट या कुछ किसी और तरीके से टेम्परेचर देंगे तो ये ऊपर नीचे जा सकता है, ये ऊपर जाएगा, पिस्टन ऊपर नीचे जा सकता है। लेकिन किसमें यूज किया था, in water bath at different temperatures. It is it is important to note that temperature should always be in kelvin. Temperature को यहाँ पे मेजर किसमें करना है, केल्विन में। गाइज मैं आपको ये बताना चाहूँगा डिग्री सेल्सियस और केल्विन के बीच क्या रिलेशन है, ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, ये आ सकता है। डिग्री सेल्सियस को कैसे कन्वर्ट करते हैं केल्विन में, या केल्विन को कैसे कन्वर्ट करते हैं डिग्री सेल्सियस में, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। अब इसी तरह अभी मैंने मैथमेटिकली सारा समझाया था तो अब समझने की उतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। जब v डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टी है, इसके मतलब v equal to constant into T, जैसे मैंने y directly proportional to x बनाया था तो y is equal to two x रखा था मैंने उस टाइम कांस्टेंट k। तो जब मैंने v को इक्वल टू के टी रखा था तो कांस्टेंट कैसे बन जाएगा, v by T, के यहाँ पे मल्टीप्लाई, टी यहाँ पे मल्टीप्लाई, जब इस साइड ले गया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा। सिंपल सी बात है, बेसिक मैथमेटिक्स, वही मैंने यहाँ पे लिखा है V by T equal to constant. पहले कुछ टेम्परेचर दिया, उस पर कुछ वॉल्यूम आ गया, लेकिन एक के के बराबर आएगा, कांस्टेंट के बराबर। फिर मैंने टेम्परेचर टी टू दिया, यानी कि टेम्परेचर और बढ़ाया, तो उस टाइम क्या आएगा, या कम भी कर सकते हैं, उस टाइम उस टाइम वॉल्यूम we to आएगा, तो ये भी के के बराबर आएगा। तो यहाँ पे क्या बन गया, V one divide by T one, ये भी कांस्टेंट के बगैर, ये भी कांस्टेंट के बराबर, ये भी कांस्टेंट के बगैर, इसका मतलब ये दोनों आपस में बराबर है। V two by T two आएगा। जब V one by T one is equal to V two by T two, इसका मतलब क्या है, we one divide by, यहाँ पे we to ऊपर है तो यहाँ पे आ जाएगा तो ये नीचे चला जाएगा, टी वन उधर जाएगा, T one by T two. ये है relation between volume and temperature, V one by V two is equal T one by T two. अगर हमें वैल्यूज दिए गए होंगे, पहले हमने टेम्परेचर इतना, अगर इन तीन में से कोई चीज़ दी गई होगी, न्यूमेरिकल कैसे आ सकती है, न्यूमेरिकल ऐसे आ सकती है, पहले हमने टेम्परेचर दिया टू केल्विन, उस टाइम पे वॉल्यूम था वन मीटर क्यूब, फिर हमने टेम्परेचर बढ़ाया तीन केल्विन तक, तो उस टाइम पे वैल्यू क्या आएगा, तो आप कैसे न्यूमेरिकल करोगे, आप लिखोगे V one by T one is equal to V two by Sorry V one by T one is equal to V two by T two. तो वॉल्यूम भी पहले, पहला दिया हुआ है तो वॉल्यूम कितना है? वन मीटर क्यूब। टेम्परेचर कितना है? टू केल्विन। हमें क्या निकालना है? हमें we to निकालना है, डिवाइडेड बाई टेम्परेचर क्या दिया हुआ है? जब थ्री केल्विन करेंगे तो we to यहाँ पे रहेगा, थ्री केल्विन इधर ले जाएंगे तो ये बन गया three divided by two metre cube आएगा वॉल्यूम। थ्री डिवाइड बाई टू का मतलब है one point five metre cube. तो एक डिग्री केल्विन बढ़ाने से कितना आ गया? ये न्यूमेरिकल ऐसे आ सकती है, इसलिए मैंने यहाँ पे ये इक्वेशन दी थी, सिंपल सी इक्वेशन। तो गाइज ये ग्राफ ना बहुत ज़रूरी समझाना है। मैंने आपको अभी बोला था कि V और T के बीच क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इसका मतलब एक सिंबल क्या आएगा, एक ग्राफ क्या आएगा, स्ट्रेट ग्राफ आएगा, ये हमेशा याद रखना। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के बीच कौन सा ग्राफ आता है, स्ट्रेट लाइन। ये सारी लाइनें स्ट्रेट है। अब इसने क्या किया, हम V और T के बीच रिलेशन निकाल सकते हैं, लेकिन कांस्टेंट प्रेशर पे कभी P रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई इंसान रखेगा प्रेशर वन एटमॉस्फेयर पे, दूसरा इंसान करेगा P रखेगा टू एटमॉस्फेयर पे, फिर रखेगा उसी प्रेशर को कांस्टेंट टू एटमॉस्फेयर को, और V और T के बीच क्या निकालेगा, ग्राफ। फिर कोई आएगा वो थ्री एटमॉस्फेयर पे निकालेगा। तो वही यहाँ पे है, P1 किसी ने P1 पे किया है, किसी आइसोबार होता है कांस्टेंट प्रेशर, कांस्टेंट प्रेशर वो इमेजिनरी लाइन या वो थर्मल वो ग्राफ जो कांस्टेंट प्रेशर पे होता है उसी को बोलते हैं आइसोबार, बार प्रेशर को रिलीज करता है। इसी तरह अगर कांस्टेंट टेम्परेचर होता है तो उसको क्या बोलते हैं, उस टर्म को क्या बोल सकते हैं, वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए। कांस्टेंट टेम्परेचर के ग्राफ को या इमेजिनरी लाइन को क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे डिफरेंट प्रेशर्स यूज़ किए गए हैं। किसी इंसान ने P1 पे V और T के बीच ग्राफ निकाला, किसी इंसान ने P2 पे, यानी कि लेकिन ये P2 change नहीं किया, इसी P2 पे किया, कभी टेम्परेचर बढ़ाया कभी कम किया, तो उस टाइम पे देखा क्या V के बीच क्या रिलेशन आ रही है। किसी इंसान ने प्रेशर रखा P3, ये कांस्टेंट रखा, लेकिन फिर देखा टेम्परेचर को चेंज करने से क्या आ जाता है। तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे होंगे, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये जो P1 है, यहाँ पे दिया है P1 बड़ा है P2 बड़ा P2 से, और P2 बड़ा है P3 से, इसका मतलब सबसे बड़ा क्या है P1। तो ग्राफ सबसे ज़्यादा इसकी स्लोप ज़्यादा है, P3 की स्लोप ज़्यादा है। वजह अब मैं आपको ये रीज़न इसका समझाता हूँ। पहले मैं P को रखता हूँ, P को साइड पे रखता हूँ। अगर मैं टेम्परेचर दूंगा, टेम्परेचर देने से क्या बढ़ जाएगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ेगी। जब टेम्परेचर दूंगा तो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ेगी, लेकिन अगर मैंने प्रेशर रखा होगा तो प्रेशर से क्या हो जाता है, प्रेशर देने से इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाती है।
इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाती है। अब अगर दो गैसेस है, यहाँ पे भी मैं टी वन देता हूँ, यहाँ पे भी टी वन देता हूँ, यहाँ पे भी टेम्परेचर टी वन देता हूँ, यहाँ पे भी टेम्परेचर टी वन देता हूँ, लेकिन अगर मैंने यहाँ पे पी टू रखा होगा, पी कुछ रखा होगा जिसका वैल्यू बड़ा होगा किससे, इस प्रेशर से, यहाँ पे प्रेशर से क्या हो जाता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम हो जाती है। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे पी टू रखा, यहाँ पे पी वन रखा, पी वन की वैल्यू बड़ी है किससे, पी टू से, तो यहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस ज़्यादा नज़दीक आएगी ना, इसका मतलब इस गैस का वॉल्यूम कम हो जाएगा इस गैस से, इस गैस का वॉल्यूम कम होगा ऑलरेडी किससे, इस गैस से, क्योंकि प्रेशर बाहर जो है वो इससे बड़ा है, तो इस टी का इफेक्ट कम हो जाएगा इससे। फिर से समझा रहा हूँ, यहाँ पे कोई गैस है, इसके बाहर कुछ प्रेशर लगा हुआ है, प्रेशर कुछ कांस्टेंट रखना है, प्रेशर तो होगा ही, जैसे एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अब मैं नीचे से टेम्परेचर दे रहा हूँ, तो इस गैस को क्या होगा, ये एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा, कोशिश करेगा और ये इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बढ़ाने की कोशिश करेगा, लेकिन प्रेशर का इफेक्ट क्या होता है, वो वॉल्यूम कम करता है, वो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस, स्पेस कम करता है। अब मैंने दूसरा रखा जिसका प्रेशर मैंने बाहर से बढ़ाया और ज़्यादा, लेकिन टेम्परेचर वही दे रहा हूँ। अब आप मुझे बताइए इस टेम्परेचर से ज़्यादा, टेम्परेचर सेम है, यहाँ पे भी टी वन है, यहाँ पे भी टी वन है, यहाँ पे ज़्यादा असर होगा इस टेम्परेचर का कि यहाँ पे? असर टेम्परेचर का ज़्यादा वहाँ होगा जहाँ पे प्रेशर जो बाहर है वो कम होगा, क्योंकि प्रेशर का इफेक्ट क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम करना होता है। तो जहाँ पे प्रेशर कम होगा वहीं पे टेम्परेचर ज़्यादा इफेक्ट करेगा, यानी कि वहीं पे ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ेगा, क्योंकि टेम्परेचर और प्रेशर के अपोजिट इफेक्ट्स होते हैं। टेम्परेचर वॉल्यूम बढ़ाता है, प्रेशर वॉल्यूम कम करता है। वही यहाँ पे दिखा गया है, यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है तो स्लोप कम आएगा, स्लोप कम आएगा, इसका मतलब स्लोप कम आने का मतलब क्या है, वॉल्यूम उतना नहीं बढ़ेगा। देखो मैं टेम्परेचर बढ़ा रहा हूँ लेकिन वॉल्यूम देखो यहाँ पे है। अब देखो इस ग्राफ में टेम्परेचर इतना ही है, इससे यहाँ पे टी वन है, यहाँ पे टी टू है, टी टू देखो, टी टू इससे कम है, कम टेम्परेचर देने से देखो वॉल्यूम कितना बढ़ गया, क्यों, यहाँ पे प्रेशर कम है। पी थ्री पी वन से छोटा है क्योंकि इस पी थ्री का कम असर होगा लेकिन इस पी वन का ज़्यादा असर होगा। पी वन की कोशिश होगी क्या, वॉल्यूम कम करने की। यही यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। जितना प्रेशर बाहर ज़्यादा होगा उतना टी टेम्परेचर का असर कम होगा, उतना टेम्परेचर का असर कम होगा। टेम्परेचर का असर क्या होता है, वॉल्यूम बढ़ाना। प्रेशर का असर क्या होता है, वॉल्यूम कम करना है, क्योंकि, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस कम हो जाती है। ये था इस ग्राफ का मतलब।
अब है गे ल्यूसैक्स लॉ। गे ल्यूसैक्स लॉ ये किसके बीच रिलेशन है? Temperature and pressure relationship. Temperature और प्रेशर के बीच क्या रिलेशन है ये देखनी है हमें। आइए देखते हैं। गे ल्यूसैक क्या बोलता है? Is a gas law which states that the pressure exerted by a gas of a given mass and kept at constant volume. इस टाइम क्या रखना है? कांस्टेंट रिलेशनशिप बिटवीन किसके है? टेम्परेचर और प्रेशर के बीच रिलेशन है, सिर्फ इन दोनों के बीच, बाकी सब कांस्टेंट रखना है। अब क्या बच गया? वॉल्यूम और अमाउंट। वॉल्यूम और अमाउंट ये कांस्टेंट रख के टेम्परेचर और प्रेशर के बीच क्या देखनी है? Relation. The pressure exerted by a gas is proportional to temperature of a gas when the mass is fixed and volume is kept constant. क्या बोलता है? जब मास और वॉल्यूम को कांस्टेंट रखते हैं तो उस टाइम क्या हो जाता है? Pressure exerted by a gas is proportional to temperature of a gas. यहाँ पे कोई कंटेनर है, इसमें गैस है, ये गैस क्या करेगा? इस कंटेनर पे क्या करेगा? प्रेशर एक्सर्ट करेगा, प्रेशर एक्सर्ट करेगा। अब गे ल्यूसैक्स लॉ क्या बोलता है? जितना हम टेम्परेचर नीचे से ज़्यादा देंगे उतना ही प्रेशर बढ़ेगा, उतना ही प्रेशर बढ़ेगा। क्यों? कॉमन सेंस है, जब इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी ये ज़्यादा मूव करने की कोशिश करेंगे, जब ये ज़्यादा मूव करने की कोशिश करेंगे तभी जाके प्रेशर बढ़ेगा ना। धक्का, किसी को धक्का जितना ज़ोर से देंगे उतना फोर्स ज़्यादा मिलेगा ना, जितना फोर्स ज़्यादा मिलेगा उतना वो ज़्यादा दूर जाएगा धक्के से। वही यहाँ पे हो जाता है, जितना ये तेज़ मूव करेंगे ये मॉलिक्यूल्स, इंटर ये जो मॉलिक्यूल्स है गैस मॉलिक्यूल्स, ये जितना तेज़ मूव करेंगे उतना ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा इस कंटेनर पे। वही यहाँ पे बोल रहा है pressure exerted by gas is proportional to temperature of a gas when mass and volume is constant. तो इसके बीच मैथमेटिकल ये क्या है, रिलेशन क्या है, ये अब आपको आसान से समझ आएगा। P directly proportional to T, यानी कि प्रेशर जो गैस अप्लाई करेगा कंटेनर पे वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्यों? टेम्परेचर से काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, मॉलिक्यूल्स ज़्यादा मूव करने लगते हैं तो उससे प्रेशर बढ़ेगा। तो जब मैंने P equal to constant into T लिखा तो P divide by T हो जाएगा कांस्टेंट, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, P one by T one equal to हो जाएगा P two by T two. Simple. अभी तक यही कर रहे थे, ये मैंने दो तीन बार समझा। यहाँ पे फैक्ट क्या है, फ्रेंच केमिस्ट था ये जोसेफ गे लूसैक, एटीन एट ओ में ये लॉ दिया था इसने। The mathematical expression जो है वो मैंने दिखाई, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो कांस्टेंट आएगा, मतलब टेम्परेचर बढ़ेगा प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ रहा है प्रेशर बढ़ रहा है, टेम्परेचर जितना बढ़ा रहा हूँ उतना प्रेशर बढ़ रहा है, इधर की तरफ बढ़ रहा है इधर की तरफ बढ़ रहा है। ये है ग्राफ। ग्राफ्स भी याद रखने हैं कि एग्जाम में ये आ सकता है, क्या ये सही है कि गलत है गे-लुसैक के अकॉर्डिंग या जो भी दिया होगा बॉयल्स लॉ या Charles law. From the graph it can be understood that the pressure of a gas kept at constant volume reduces constantly as it is cooled until the gas eventually undergoes condensation and becomes a liquid. ये मैंने कंडेंसेशन एवापोरेशन में भी बोला था। कंडेंसेशन क्या होता है? आसमान में क्या होती है? बादल। बादल मतलब वाटर वेपर्स, वाटर वेपर्स मतलब गैस। जब वहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाता है, टेम्परेचर कम हो जाएगा तो उनकी काइनेटिक एनर्जी कम हो जाती है, तो वो आपस में नज़दीक आने लगते हैं वाटर मॉलिक्यूल्स और, अ, गैस मॉलिक्यूल्स, और वो क्या बन जाते हैं? लिक्विड। लिक्विड जब बन जाते हैं तो वो बारिश की शक्ल में गिर जाते हैं। तो इसी तरह जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा? प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा। कम हो जाएगा तो प्रेशर कम हो जाएगा तो और कंडेंसेशन हो जाएगी। जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा? तो इवापोरेशन हो जाएगी। जैसे समुद्र का पानी है, ये क्या बन जाता है? गैस मॉलिक्यूल्स। अब इस गैस को ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर देंगे, गैस बन के और ज़्यादा टेम्परेचर देंगे तो वो गैस मॉलिक्यूल्स और ज़्यादा मूव करने लगेंगे, तो प्रेशर बढ़ेगा कंटेनर पे। होप आपको ये सब समझ आया होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए आपको वीडियो लेक्चर कैसे लगा। तो मेरी चैनल गीक्स आइडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि वहाँ पे हमने बहुत सारी सीरीज़ स्टार्ट की है। अकाउंटेंसी की पहले बेसिक टर्म से मैंने स्टार्ट किया, और करंट अफेयर जो बहुत ही ज़रूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो भी हमने स्टार्ट किया है मई फर्स्ट से। अप्रैल के भी हम स्टार्ट करेंगे, उसका हम एक ही वीडियो बनाएंगे ताकि अप्रैल, अप्रैल के बारे में आपको अब ज़्यादा ना ढूंढना पड़े इधर उधर। एक ही वीडियो में हम सारे करंट अफेयर लाएंगे अप्रैल में, अप्रैल के। तो होप आप ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। Thank you very much.